क्या गौतम अडानी अब बीबीसी को खरीद लेगा और वाकई बीबीसी सरेंडर कर जाएगा? और बीबीसी अब जिस तरह से देश की और तमाम संस्थाएँ और मीडिया समूह लगातार एक के बाद एक अडानी के हाथों में चले गए, क्या इसी तरह से अब बीबीसी भी अडानी का हो जाएगा? क्या है क्रोनोलॉजी? एक क्रोनोलॉजी जो है वो सामने आई है और उस क्रोनोलॉजी के तहत जो है अब कहा जा रहा है कि बीबीसी के ऊपर भी या बीबीसी को भी अब अडानी खरीद लेगा, अडानी का कब्जा हो जाएगा। दरअसल अडानी की एक रेड, एक जो है वो इनकम टैक्स की, माफ कीजिए अडानी साहब नहीं, अडानी साहब तो अलग काम करते हैं, उनका अलग काम है। वो इनकम टैक्स की, इनकम टैक्स की एक रेड पड़ी, उसको कहा गया कि रेड नहीं है, सर्वे है इनकम टैक्स का। चलिए मान लिया सर्वे है, लेकिन अब कहा जा रहा है कि यह सब कुछ एक माहौल तैयार किया जा रहा है और यह माहौल तैयार करके ये सारा का सारा बीबीसी जो है वो अडानी साहब के पास पहुँच जाएगा। मैं आपको दिखाता हूं क्रोनोलॉजी, लेकिन जरा सा मैं आपको एक थोड़ा सा, कई आपने पुरानी हिंदी पिक्चरों में देखा होगा, कई बार लोगों से सुना होगा, अखबारों में कई ऐसी घटनाएँ निकल करके सामने आती है। होता यह है कि कोई एक जगह होती है, एक कहीं पर कोई एक प्लॉट, कहीं पर एक कोई फैक्ट्री, कारखाना कुछ होता है किसी एक शरीफ आदमी का, कोई एक शरीफ आदमी होता है, उसकी वो जगह होती है और वहाँ पर जाकर के जो है वो कुछ दबंग आदमी वहाँ पर जाकर के रोब झाड़ते हैं। वो दबंग आदमी जो है उस जगह पर जाकर के रोब झाड़ते हैं और फिर जब वो रोब झाड़ते हैं, वहाँ पर झगड़ा फसाद करने की बात होती है, तमाम तरह की बातें कही जाती है। फिर उसके बाद में एक एंट्री होती है तीसरे आदमी की, वो तीसरे आदमी की एंट्री होती है और तीसरा आदमी जो है उस जगह वाले मालिक को समझाता है कि देखो भाई, ये तो लफंगे हैं, इनका काम यही है लोगों के साथ झगड़ा करना, झगड़ा करके जो है वो प्लॉट को कब्जा कर लेना और तुम्हारा प्लॉट भी जो है वैसे ही कब्जा कर लेंगे। तुम एक काम करो, मेरी सलाह मानो, अपनी इस जगह को फलाने डीलर से बात करके ये कब्जा करे वो करे, उससे पहले ही उसको बेच दो। और वो उसको बेच देता है। फिर बाद में जो है वो कहीं से पता चलता है कि देखो साहब, ये तो जिस डीलर को हमने बेचा है ना, उसी डीलर के गुर्गे थे। कई बार ऐसी चीजें, कई बार ऐसी कहानियाँ जो है वो निकल करके सामने आती है। अब जो ये कहानी मैंने आपको बताई है, कई हिंदी पिक्चरों में आपने देखी होगी, कई जो है अखबारों में आपने पढ़ा सुना होगा, कई बार आपके हो सकता है कि आसपास इस तरह की चीजें हुई हो। अब इसी तरह की कुछ क्रोनोलॉजी वो बताई जा रही कि अडानी साहब और बीबीसी के बीच में हो रही है। क्या है कृष्णकांत, आप देखिए कृष्णकांत जो है वो पत्रकार है, इन्होंने एक क्रोनोलॉजी को लिखा है। क्या लिखा है? द क्विंट पर छापा पड़ा और फिर क्विंट को अडानी ने खरीद लिया।
उसके बाद में NDTV पर छापा पड़ा और NDTV को अडानी ने खरीद लिया। कृष्णापत्तनम पोर्ट के दफ्तर पर छापा पड़ा, फिर यह पोर्ट भी अडानी ने खरीद लिया। अंबुजा एसीसी अल्ट्राटेक सीमेंट के दफ्तर पर छापा पड़ा, अंबुजा और एसीसी के शेयर का बड़ा हिस्सा अडानी साहब ने खरीद लिया। अब आगे एक और ट्वीट है और इसी तरह से कुछ और जो है इन्होंने उदाहरण बताए हैं, वो भी उन्होंने खरीद लिए, वो भी मैं आपको आगे बताता हूं। लेकिन आप देखिए, कह रहे हैं कि क्विंट के दफ्तर पर छापा पड़ा, क्विंट खरीद लिया। NDTV के दफ्तर पर छापा पड़ा, NDTV खरीद लिया। ये छापा डालने के लिए कोई जाते हैं या बताते हैं कि साहब डील हो जाएगी, बात हो जाएगी, आपका प्लॉट आपके पास ही रहेगा, कोई चिंता की बात नहीं है, आप हमारे डीलर से बात कर लीजिए। क्या यह सब कुछ होता है क्या? क्योंकि बहुत सारी चीजें जो है वो पब्लिक डोमेन में आ नहीं पाती है और बहुत सारी चीजें पब्लिक डोमेन के अंदर जो है वो फिर बाद में कुछ क्रोनोलॉजी के तहत जो है वो लोग जोड़ करके लिखते हैं और फिर कई बार पता चलता है कि हाँ वही क्रोनोलॉजी जो है वो सत्य थी। तो ये जो है ये वाकई ये पूरा छानबीन करने के लिए जाते हैं क्या, या फिर उस मालिक से बात करके कि देखिए तुम्हारी कंपनी के अंदर इतनी चीजें हैं, तुम्हारी कंपनी में ये नुकसान है, अगर यहां पर ये कार्रवाई की तो ये नुकसान हो जाएंगे, इससे बचना है तो फिर आपको ये कर लो। क्या ये सब कुछ किया जाता है क्या? और इसीलिए क्विंट बहुत शानदार काम, क्विंट का काम आप देखिए 2018-19 के टाइम का बहुत शानदार काम जो है क्विंट ने किया था। उसके बाद NDTV तो मालूम ही है आपको, लेकिन आप NDTV का हाल आप देख रहे हैं। और ऐसे ही Ambuja UltraTech cement, Krishnapatnam port. अब आगे आगे का ट्वीट इनका देखिए, Mumbai airport management company GVK पर छापा और मुंबई पोर्ट अडानी ने खरीद लिया। हालांकि अडानी पर भ्रष्टाचार, हेरफेर के कई आरोप लगे, लेकिन दिखावे को कोई जांच नहीं हुई, दिखावे को कोई जांच भी नहीं हुई। उसके बाद में ये आगे लिखते हैं कि आप क्रोनोलॉजी समझिए, सत्ता और कॉरपोरेट का ऐसा भ्रष्ट और बेशर्म गठबंधन आपने कभी देखा सुना है? मोडानी है तो मुमकिन है। तो ये बात इन्होंने जो है यहां पर कही है। आप जरा सोचिए समझिए, जो बात मैं आपको एक उदाहरण के तहत बता रहा था, क्या ये बात वाकई है? बीबीसी जो है मौजूदा वक्त में एक ऐसा लगता है कि आखिरी एक ऐसी संस्था बची है पत्रकारों पत्रकारों के लिए, जहां पर कुछ बैठ करके किसी बड़ी संस्था के अंदर जो है वह बड़ी रिसर्च कर सकते हैं, किसी बड़े प्रोजेक्ट पर काम कर सकते हैं, वहां पर थोड़ी आपको ये आज़ादी मिल सकती है। क्योंकि और बाकी में तो ये है कि आपको जो है वो शाम को पाँच से दस बजे तक कैसे जो है आप मुर्गा लड़ा सकते हैं, कैसे दो हिंदू, दो मुसलमान, दो मौलाना, दो पंडितों को बैठा करके काऊ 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 के डिबेट करवा सकते हैं।
तो बाकी तो वो जो है वो पूरी मेन स्ट्रीम मीडिया इस तरह से हो गई है कि शाम को चार पांच बजे से लेकर के रात को दस बजे तक वही बहस चलती है और उसी में जो है वो दो कांग्रेस के बैठा ली, दो बीजेपी के बैठा ली, एक सपा का, एक बसपा का, और बस लड़म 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 खत्म, ऐसे ही चलता रहता है। बोल क्या रहा है, बात क्या हो रही है, पता ही नहीं चलता आदमी को। अब बीबीसी एक ऐसी संस्था है, जैसे कि अभी एक हाल में घटना हुई है, हाल में घटना हुई है, आपने देखा है, मैंने आपको बताई ये खबर कि किस तरह से उत्तर प्रदेश के अंदर जो है एक गरीब ब्राह्मण के परिवार को जो है वो उजाड़ा गया और वहां पर उन उसके परिवार ने आरोप लगाए हैं कि खुद एसडीएम साहब ने जो है वो आग लगवा दी और उसके बाद में जो है वो किस तरह से दोनों मां बेटी राख हो गई। तो इस तरह की खबरें और उस खबरों के पीछे का पूरा जाल, पूरा नेटवर्क, अब वो एसडीएम कौन था, उस एसडीएम का किस किस के साथ में जो है बैठना उठना था, कहां कहां से जो है उसकी बातें होती थी। एसडीएम के ऊपर डीएम साहब का जो बयान आया है कि डीएम ने कहा है कि खुद जो है वो लेखपाल के ऊपर उन्होंने ही अटैक किया है, जो मर गए उन्होंने ही अटैक किया है और खुद से आग लगा ली। तो ये डीएम साहब का जो है बैकग्राउंड क्या है, ये तलाश करना जो है वो हम जैसे जो पत्रकार जो छोटे संस्थाओं में अपने जो सीमित दायरे में काम कर रहे हैं उनके लिए मुमकिन नहीं हो पाता है। लेकिन बीबीसी के पास में जो है एक वो दायरा है कि जहां पर वो ऐसे काम कर सकते हैं, एक पूरी क्रोनोलॉजी को जो है वो खंगाल करके वो बाहर निकाल करके ला सकते हैं। अब बीबीसी जब ये काम कर सकता है, इससे पहले NDTV इस तरह से काम करता था, लेकिन वो कितनी उसमें गुंजाइश अब बची आपके सामने है। इसी तरह से क्विंट काम करता था, क्विंट जो है वो खत्म। किस तरह से क्विंट का अब देखते हैं आप, स्टोरी जो है वो देखने को नहीं मिलती है। कोई इक्का दुक्का स्टोरी कभी आ गई तो आ गई, नहीं तो स्टोरी जिस तरह की क्विंट की होती थी वो अब देखने को नहीं मिलती है। तो ये जो काम, ये जो काम पहले होता था कि किस तरह से जो है वो पत्रकारिता को जिंदा रखना और किस तरह से पत्रकारिता के लिए जो है जो जमीनी स्तर पर उतरकर काम करने वाली जो बात थी, क्या वाकई ऐसे जो चंद ठिकाने या चंद समूह बचे हुए हैं, चंद संस्थाएं बची हुई हैं, क्या उनको भी ध्वस्त करने वाली बात है? और क्या बीबीसी को भी डरा धमका करके बीबीसी को भी जो है वो अडानी साहब को बेच दिया जाएगा? सवाल ये है। आप क्या सोचते समझते हैं, नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें। इस वीडियो को खूब शेयर करें और इसी तरह की तमाम खबरों के लिए online news india सब्सक्राइब करें, साथ में जो बेल आइकन है घंटी उसको जरूर दबाएं ताकि जैसे कोई खबर अपलोड करें उसकी नोटिफिकेशन सीधे सबसे पहले आपको मिल सके। धन्यवाद।
इस खबर को अभी लाइक करें, शेयर करें, अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी जरूर दबाएं।